हाई गाईस मैं हूँ प्रिंस आप सबीका स्वागत करता हूँ आपके अपनी यूटूब कैनल प्रिंस बाप में आज की वीडियो के माध्यम से हम डिसकस करेंगे कि आप अपने आइडिय को गिल्ड में कैसे जोइन कर सकते हो जैसे कि आप देख सकते हो यह मेरी new ID है मैं इस ID को Guild में जोइन करके आपको दिखाने बाला हूँ Guild में जोइन करने से आपको क्या क्या benefits होंगे सारे चीजे मैं discuss करूँगा इस वीडियो में सो चलिए गाइस वीडियो के स्टार्ट करते हैं एक छोटे से इंट्रो के बाद जैसे आप देख सकते हो इस स्कीन पर एक Guild का option है मैं उसे highlight कर देता हूँ simply आपको उसे उपर tap कर देना है जैसे हम tap कर देते हैं एक new page open होके आ जाता है गाइस अगर आपने Guild को जोइन नहीं किया होगा तो कुछ इस तरह से स्कीन पर सो हो रहा होगा अगर आपने Guild को जोइन कर लिया होगा गाइस तो कुछ आपके स्कीन पर अलग टाइप का interface दिख रहा होगा सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा Guild को जोइन करने से पहले काफी सारों लोकल डाउट रहता है कि एक ID से हम कितने Guild में जूड सकते हैं सबसे पहले से सिर्फ आप एक ही Guild में जूड सकते हो अगर आप दूसरी Guild में जूडना चाहते हो तो first Guild से आपको exit होना पड़ेगा चली मैं आपको बता देता हूँ आप कितने तरह से Guild में जूड सकते हो first guys मैं आपको बताना चाहूँगा आप यहाँ पर देख सकते हो एक refresh बटन है simply उसके उपर आपको tap कर देना है so guys आप स्कीन पर देख सकते हो जितने भी Guild की ID होंगे सारे 100 होने लगते है आप guys simply यहाँ से join कर सकते हो तो guys मैं आपको recommend करूँगा कि जिसकी level सबसे ज़्यादा हो आप उसको join के जीगा जैसे कि आप first number पर देख सकते हो level 4 में यह जो हमारी Guild की group है simply guys अगर आप join करना चाहते हो तो यहाँ से कर सकते हो यहाँ पर join का button है simply आपको यहाँ पर tap कर देना है इसके बाद guys जो हमारे इस team के member का leader होगा simply उसके पास request जाता है वहाँ से guys आपकी request को accept कर लेगा आप कुछ समय बात देखोगे तो आप Guild में जुड़ जाओगे तो यह guys एक तरीका था simple guys मैं आपको ID की थुरू Guild को join करके बता देता हूँ so guys मैं आपको बता देता हूँ कि ID की थुरू आप Guild को कैसे join कर सकते हो simply guys आप नीचे देख सकते हुए एक छोटा सा search engine है simply उसके उपर आपको tap कर देना है tap करने के बाद guys आपको ID नमर paste कर देना है so चली guys मैं अपने friend की guild में जुड़ जाता हूँ तो simply मैं यहां long press करूँगा अपने finger को और जैसे ही मैं long press करता हूँ यहां पास guys paste करने का option आ जाता है और मैं अपने friend की guild ID यहां पर paste कर देता हूँ paste करने के बाद okay पर tap कर दूँगा जैसे मैं tap करता हूँ guys again आपको छोड़ा search engine है उसके उपर guys आपको search कर देना है जैसे कि guys आप देख सकते हूँ इस skin पर मेरे friend का guild का group है आ चुका है simply guys मैं यहां से join कर दूँगा guys मैं आपको बता देता हूँ कि इस guild को मैं क्यों join करना चाता हूँ because guys मैं इस guild को इसलिए join करना चाता हूँ कि इस guild में guys हमें custom card हर week मिल जाता है काफी बार ऐसा होता guys कि हमें किसी guild में custom card मिलता ही नहीं है तो हम क्या करते है वहां से exit हो जाते है तो guys अगर आप इस guild id को जोइन करोगे तो 100% guys आप को custom card मिलने वाली है so guys इस join को button है simply मैं वहां पर tap कर दूँगा चलिए guys मैंने tap कर दिया है जो rig based है guild की leader के पास चला गया होगा और approve करते मिशे accept कर लेगा guys मैं आपको बताना चाहूँगा कि guild में joined होने के क्या क्या benefits है सबसे पहले guys मैं आपको बता देता हूँ कि आपको फिरी में custom card मिल जाते है weekly और साथे साथ guys आपको बहुत सारे tokens देखने को मिलते हैं जिसका यूज करके guys आप काफे सारी bundle या और वी सारे चीज़े आप open कर सकते हो so guys आपको इस वीडियो कैसे लगी आप हमें comment करके बताना आगे भी guys इसी तरह का वीडियो update में आप लोग के लिए लाते रहोंगा so आप हमारे YouTube चानल के साथ जोड जाएगा so guys जल्दी लोटते हैं एक new video update के साथ तब तक लिए thank you for watching guys